अब हम लोग देखेंगे C programming का Basic Structure कि स्टार्ट कहाँ से करते हैं और प्रोग्राम एग्जीक्यूट कहाँ से होता है, कैसे होता है, ठीक है। तो उसके लिए मैंने जितना भी अभी बनाया था फाइल सबको मैं क्या करता हूँ एक एक करके डिलीट कर देता हूँ। यहीं से एडिटर से हम लोग एडिट डिलीट करेंगे। अब हम लोग फोल्डर में जाके सारा काम नहीं करेंगे, अब हम लोग यहीं से सारा काम किया करेंगे। तो मैं सब कुछ डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पे एक नया फाइल बनाते हैं C का, ये रहा, और मैं इसका नाम दे देता हूँ फर्स्ट, फर्स्ट डॉट सी। मैंने आपको बताया था कि डॉट सी होना बहुत ज़रूरी है जब भी आप कोई भी C programming का फाइल बनाते हो तो, ठीक है। तो फर्स्ट डॉट सी बना दिया हमने और क्लिक करके ओपन भी कर दिया है। अब यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करेंगे अपना पहला प्रोग्राम लिखना। तो देखो जो C program है वो स्टार्ट होता है main फंक्शन से। फंक्शन क्या है, जब मैं फंक्शन बोल रहा हूँ तो अभी के लिए आप उसको इग्नोर भी कर सकते हो या अभी बस समझते जाओ कि फंक्शन मैं बोल रहा हूँ क्या होता है, वो आगे आपको समझ में आ जाएगा। तो आपको सबसे पहला काम क्या करना है, लिखना है main. Main के बाद आपको क्या करना है, ब्रैकेट ओपन और क्लोज करना है, उसके बाद करली ब्रैकेट ओपन और क्लोज करना है, ठीक है। तो ये है main फंक्शन। ये जो अभी आपको दिख रहा है, मैं एक काम करता हूँ इसको थोड़ा सा जूम कर देते हैं, ये रहा। तो ये है main फंक्शन, ठीक है। ये आपका main फंक्शन, main लिखना है और उसके बाद क्या करना है, ब्रैकेट ओपन क्लोज करना है, उसके बाद फिर करली ब्रेसेस ओपन और क्लोज करना है। यही आपका main फंक्शन है। अब मैं इस करली ब्रेसेस को जो ओपन और क्लोज है उसके बीच में एक एंटर प्रेस करके इसको नीचे ले आता हूँ, ठीक है। इसको भी नीचे ले आते हैं, ये रहा। अच्छा, अब देखो अब प्रोग्राम क्या होता है, कहाँ से स्टार्ट होता है, ये मैं आपको बताता हूँ। प्रोग्राम स्टार्ट होता है ये main फंक्शन से, मतलब जब C का कंपाइलर ये main फंक्शन देखता है तो यहीं से अपना काम स्टार्ट करता है, एग्जीक्यूट करना उसको यहीं से स्टार्ट होता है main फंक्शन से। तो इसीलिए इसको लिखना बहुत जरूरी होता है। और हर एक प्रोग्राम में एक ही main फंक्शन होगा, ये सबसे बड़ी चीज है आपको याद रखना है कि main फंक्शन सिर्फ एक ही होगा हर एक प्रोग्राम में, राइट। तो यहाँ पे हमने एक main फंक्शन बना लिया है। जब कंपाइलर यहाँ पे आएगा तो यहाँ से वो समझ जाएगा कि अच्छा अब यहाँ से मुझे एग्जीक्यूट करना स्टार्ट करना है। और जो भी हमें लिखना है, जो एग्जीक्यूट होगा वो इन दोनों के अंदर लिखना है। ये जो करली ब्रेसेस ओपन और क्लोज है इसके अंदर लिखना है, ठीक है, पहली चीज। तो इसके अंदर आप जो भी चीज लिखोगे उसको प्रोग्राम एग्जीक्यूट कर देगा, कंपाइलर आपका एग्जीक्यूट कर देगा प्रोग्राम मानते हुए, राइट। तो जो पहला लाइन हम लोग लिखेंगे वो लिखेंगे कि कुछ भी चीज़ अगर हमें प्रिंट करवाना है तो कैसे करेंगे। उसके लिए हमारे पास एक इनबिल्ट फंक्शन आता है। C program ने, C कंपाइलर ने हमें एक फंक्शन दिया हुआ है जिसके थ्रू हम लोग कोई भी चीज़ आउटपुट प्रिंट करवा सकते हैं। उसका नाम है प्रिंट एफ। आपको लिखना है प्रिंट एफ। और जब भी मैं फंक्शन बोलता हूं तो आप ये देखोगे कि आपको यहाँ पे ब्रैकेट ओपन क्लोज आएगा ही आएगा, ठीक है।
पैरेंथेसिस बोल लो या ब्रैकेट बोल लो, ये ओपन क्लोज हो जाएगा, राइट। उसके बाद सबसे मेन चीज आपको ये याद रखना है कि हर एक स्टेटमेंट के बाद आपको क्या करना है, सेमी कॉलन लगाना है। अगर आप सेमी कॉलन नहीं लगाओगे तो वो स्टेटमेंट नहीं मानेगा। स्टेटमेंट मतलब हो गया इंग्लिश का एक सेंटेंस, जैसे आप लिखते हो तो उसमें फुल स्टॉप लगाते हो ना। जब भी आप एक सेंटेंस क्लोज करते हो इंग्लिश में तो क्या करते हो, डॉट लगा के उसको फुल स्टॉप देते हो। तो सेम आप ये समझ लो कि जब आप एक सेंटेंस लिखते हो किसी प्रोग्राम में, C program में, तो आपको सेमी कॉलन से उसको क्लोज करना है, ठीक है। और अब आप पूछोगे कि ये मेन वाले में क्यों नहीं किया, तो कहीं कहीं पे ये काम नहीं होगा। जहां पे भी आपको ऐसा open curly braces open close दिखेगा वहां पे आपको सेमी कॉलन नहीं लगाना है, ठीक है, तो भी काम करता है। तो आपको सेमी कॉलन कहाँ नहीं लगाना है, जहां पे आपको ऐसा करली ब्रेसेस ओपन और क्लोज दिखेगा वहां पे सेमी कॉलन नहीं लगाना है। बाकी हर जगह पे आप सेमी कॉलन लगाओगे, और अगर कहीं पे नहीं लगाना होगा वो मैं आपको बता दूंगा। बट जनरली आपको याद रखना है कि आपको एक तरह से समझ लो कि जैसे इंग्लिश के एक सेंटेंस को खत्म होने पर फुल स्टॉप लगाते हैं, उसी तरीके से C program का एक सेंटेंस खत्म होने पे हम लोग सेमी कॉलन लगाएंगे। अब कोई भी चीज आपको जो प्रिंट कराना है तो उसमें आपको क्या करना है, डबल कोट लेना है और यहाँ पे लिख देना है जो भी चीज आप प्रिंट कराना चाहते हो। मान लो मैं हेलो कराना चाहता हूँ, हेलो वर्ल्ड, ये देखो मैंने लिख दिया यहाँ पे। अब ये प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। तो ये है हमारा छोटा सा सबसे छोटा प्रोग्राम C का मैंने लिख दिया। अब हम लोग इसको रन करेंगे। तो रन करना मैंने आपको सिखाया था, आपको क्या करना है, टर्मिनल पे जाना है, न्यू टर्मिनल क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे लिखना है GCC और आपका फाइल का नाम दोगे। फाइल का नाम हमारे पास है फर्स्ट डॉट सी और एंटर प्रेस कर दोगे। एंटर प्रेस करते ही आप देखो हमारे पास कुछ वार्निंग्स आ चुका है। इस वार्निंग को हम लोग बाद में कंसीडर करेंगे, बाद में देखेंगे, ठीक है। उससे पहले आप यहाँ पे देखो हमारे पास ए डॉट ई एक्स ई नाम का हमारा फाइल बन चुका है। देखो एरर और वार्निंग में एक अंतर है। वार्निंग जब भी आता है आपके पास तो वो एक आपको चेतावनी है, बट आपका काम सारा का सारा कर दिया गया है, मतलब जो भी आपने लिखा है वो रन हो गया। एरर में क्या होता है कि जब एरर आएगा तो आपका प्रोग्राम ही रन नहीं होगा, ठीक है। अगर आप कुछ गलती करोगे तो वो रन ही नहीं होगा, ये ए डॉट ई एक्स ई बनेगा ही नहीं। जैसे फॉर एग्जांपल अभी आपको दिखाई देता हूँ, पहले यहाँ पे गए ए डॉट ई एक्स ई, इसको क्लोज करता हूँ। ए डॉट ई एक्स ई को मैं यहाँ से फिर से डिलीट कर देते हैं, डिलीट कर दिया। अब एक गलती करते हैं पहले अपने प्रोग्राम में। गलती क्या करते हैं, सेमी कॉलन नहीं लगाते हैं, जो मैंने आपको अभी बताया था, और सेव करा देता हूँ। और यहाँ पे अब हम लोग फिर से एक काम करता हूँ, मैं पहले क्लियर लिख के क्लियर कर देते हैं। अब यहाँ पे फिर से टाइप करते हैं जी सी सी और यहाँ पे अपना फाइल का नाम फर्स्ट डॉट सी। अब मैं एंटर करूंगा। अब देखो हमारे पास ए डॉट ई एक्स ई यहाँ पे नहीं बना है, फर्स्ट थिंग। सेकेंड थिंग, हमारे पास वार्निंग तो आया ही, वार्निंग के साथ साथ ये रेड में एरर भी आया है। देखो क्या आया एरर। अच्छा एक चीज अब इसी के साथ साथ मैं आपको बता देता हूं, प्रोग्रामर अगर आपको बनना है तो आपको क्या लगता होगा कि गलती नहीं करना है, ठीक है, नहीं। सबसे बड़ी चीज आती है कि गलती को डिटेक्ट करना, गलती को समझना और उसको सही करना। प्रोग्रामर की ज़िंदगी में सबसे बड़ा काम यही है कि जो भी आपने लिखा है उसमें कुछ अगर गलती हुआ है तो उसको समझ के उसको सही करना। क्यों समझना, क्यों मैं बोल रहा हूँ? क्योंकि आपको जो एक हिंट है वो कंपाइलर खुद से दे देगा, ठीक है। उसके बाद आपको उस हिंट को पढ़ के समझना है और उसको करेक्ट करना है। ये प्रोग्रामर का सबसे बड़ा काम है। तो आप अगर ये सोचते हो कि प्रोग्रामर गलती, मैं ऐसा कोड लिखूंगा कि गलती होगा ही नहीं तभी मैं अपने आप को प्रोग्रामर मानूंगा, तो गलत है। प्रोग्रामर का काम है डीबग करना, कोई भी गलती हुआ है उसको सही करना, सबसे मेन काम, और सबसे ज़्यादातर टाइम इसी में लगता है, ठीक है। तो जैसे देखो हमारे पास यहाँ पे वार्निंग्स आए थे, वार्निंग्स को अभी फिलहाल के लिए इग्नोर कर देते हैं, बाद में मैं इसको भी सही करके दिखाऊंगा आपको। यहाँ पे हमारे पास एक एरर आया है। एरर क्या कह रहा है? एक्सपेक्टेड सेमी कॉलन। देखो यहाँ लिखा हुआ है ना एक्सपेक्टेड और सेमी कॉलन बनाया हुआ है बिफोर इतना टोकन, ठीक है। मतलब ये वाले लाइन से पहले सेमी कॉलन चाहिए था। तो देखो हमें पता चल गया कि यहाँ पे सेमी कॉलन मिस है, तो यहाँ पे सेमी कॉलन लगा देते हैं। अब अब मैं फिर से एक काम करता हूँ, इसको क्लियर कर देता हूँ और यहाँ पे फिर से लिखते हैं G C C first dot C. अब मैं एंटर करूंगा, आपसे वार्निंग आएगा और यहाँ पे ए डॉट ई एक्स सी बन चुका है हमारे पास, ठीक है। वार्निंग में क्या करता है कि वो आपका एग्जीक्यूटेबल कोड बना देता है, रन करता है, बट आपको एक वार्निंग चेतावनी देता है कि आपने थोड़ा सा कुछ गड़बड़ किया हुआ है, लेकिन उस गड़बड़ के साथ भी आपका प्रोग्राम रन हो सकता है। वार्निंग का मतलब ये है, ठीक है। तो अब इसको रन करने का क्या तरीका था, डॉट फॉरवर्ड स्लैश और वहां पे आपको नाम लिखना था A dot E X C, A dot E X C, और क्लिक करोगे उस पर एंटर करोगे तो देखना यहाँ पे जो आपने हेलो वर्ल्ड लिखा था वो प्रिंट हो चुका है, हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो गया। अब हमारा कोड रन तो हो गया है, लेकिन जो वार्निंग आ रहा है उसको हटाते हैं और समझ समझ के हटाएंगे, ठीक है। तो देखो पहला वार्निंग हमें लिखा जा रहा है वो है return type default to int, मतलब मेन का जो डिफॉल्ट है रिटर्न टाइप वो इंट है, ठीक है। अब ये फंक्शन का कॉन्सेप्ट है तो आपको आगे जाके समझ में आएगा, ठीक है। इसीलिए मैंने आपको कहा था कि फंक्शन तक थोड़ा सा आपको रटना कह सकते हो या इग्नोर करना कह सकते हो, उसके बाद से आपको फिर से आके समझना होगा इसको यहाँ पे, जब आप फंक्शन का कॉन्सेप्ट समझ लोगे तो, ठीक है। तो इसको कैसे आप दूर कर सकते हो, इसको दो तरीके से दूर कर सकते हो। या तो आप यहाँ पे लिख दो इंट इंट और यहाँ पे लिखोगे नीचे प्रिंट एफ के नीचे लिखोगे रिटर्न जीरो, या तो आप ये कर दो। ये कर दोगे तो देखो जब मैं यहाँ पे लिखूंगा जी सी सी डॉट सी तो वो हट जाएगा, ठीक है। मैं इसको सेव करता हूँ, फिर से क्लियर करते हैं, ओके, और यहाँ पे लिखते हैं अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ G C C dot G C C space first dot C. अब जब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो अब देखो एरर हमारा कम हो गया। वो जो ओके, ये कम इसलिए नहीं हुआ क्योंकि इसको मैंने सेव नहीं किया था। मैं यहाँ पे फिर से सेव कर देता हूँ और अब जाके अब मैं यहाँ पे लिखूंगा क्लियर और यहाँ पे फिर से हम लोग वही लिखते हैं G C C first dot C. अब मैं एंटर करूँगा, अब देखो वो हट गया, मेन वाला हट गया एरर। अब देखो एरर बहुत कम ही आ रहा है, एरर सॉरी वार्निंग कम आ रहा है, राइट। या फिर दूसरा तरीका ये है, अगर आपको ये रिटर्न जीरो नहीं लिखना है, ये रिटर्न जीरो और इंट क्या है ये मैं आपको आगे बता दूंगा। आपको यहाँ पे सीधा लिख देना है वॉइड, वी ओ I D, ठीक है। ये फंक्शन का कॉन्सेप्ट है तो फंक्शन में जाके आपको समझ में आएगा। आपको फिलहाल के लिए याद रखना है कि आपको यहाँ पे लिख देना है वॉइड। इससे भी देखो ये एरर गायब हो जाएगा। मैं यहाँ पे एक बार और आपको क्लियर करता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ G C C first dot C. अब मैं एंटर करूंगा, अब भी देखो वो एरर गायब हो गया, मतलब जो वार्निंग था वो गायब हो चुका है हमारा, ठीक है। तो आपको अब समझ में आ गया कि वॉइड लगाने से या इंट और यहाँ पे रिटर्न जीरो या वन लगाने से आपका एक वार्निंग गायब हो जाएगा। दूसरा वार्निंग क्या कह रहा है? दूसरा वार्निंग कह रहा है कि implicit declaration of function printf, जो प्रिंटफ है उसका डिक्लेरेशन जो है वो हमें प्रोवाइडेड है, ठीक है। कहां पे प्रोवाइडेड है? include stdio.h, ठीक है। ये इसको स्टूडियो बोल सकते हो या S T D I O dot H बोल सकते हो आप आपको, ठीक है। तो ये कह रहा है कि यहाँ पे S T D I O dot H ये एक हेडर फाइल है। हेडर फाइल क्या होता है वो मैं आपको बता दूंगा। इसमें क्या होता है कि बहुत सारे फंक्शंस ऑलरेडी लिखे हुए होते हैं, आपको उनको यूज करना होता है। तो ये जो प्रिंटफ है वो यहाँ पे इस वाले फाइल में लिखा हुआ है, तो यही हमें कहा जा रहा है कि इसको आपको इंक्लूड करना है। तो हम लोगों को क्या करना है, void main से ऊपर, void main के ऊपर हमें यहाँ पे लिखना है हैश इंक्लूड और लेस देन और ग्रेटर देन का साइन लगाना है और इसके अंदर लिखना है S T D I O dot H. ये एक फाइल है जिसके अंदर बहुत कुछ लिखा हुआ है जिसको आप यूज करोगे, ठीक है। तो जब भी ऐसी फाइल को हमें जरूरत पड़ेगा हम लोग इसको इंक्लूड करवा लेंगे। ये हम लोग खुद से भी बना सकते हैं अपना, मैं आगे आपको दिखाऊंगा कि कैसे अपना हेडर फाइल बनाते हैं, उसमें कोड रखते हैं और उसको कैसे यूज करते हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग इसलिए S T D I O dot use कर रहे हैं, यहाँ पे इंक्लूड करा रहे हैं, क्योंकि प्रिंटफ जो है वो इसी के अंदर लिखा हुआ है। ये जो प्रिंटफ है ना, ये इसी के अंदर डिक्लेयर किया हुआ है, ठीक है। तो अगर आप इसको नहीं लगाओगे तो भी चलेगा, लेकिन इसको लगाने से ये वार्निंग हट जाएगा क्योंकि इसका डिक्लेरेशन इसमें लिखा हुआ है तो वो आ जाता है यहाँ पे। अब ये सब डिक्लेरेशन वगैरह क्या है, ये भी फंक्शन का ही कॉन्सेप्ट है। इसीलिए मैंने आपको बोला था कि बिना फंक्शन समझे आपको थोड़ा सा उटपुटांग लगेगा C language सीखना, ठीक है। तो फंक्शन तक धैर्य बना के आपको आगे बढ़ना है। फंक्शन के बाद फिर से रिटर्न होके यहाँ से फिर से जब स्टार्ट करोगे एक एक कॉन्सेप्ट आपको समझ में आने लगेगा।
राइट। तो आप समझ गए ये डॉट एच क्या होता है, हेडर फाइल होता है। हेडर फाइल के अंदर बहुत सारे फंक्शन लिखे होते हैं। प्रिंटफ जो है वो डिक्लेयर यहाँ पे किया हुआ है, तो इसलिए हमें इसको इंक्लूड कराना है, ठीक है। इसको इंक्लूड करा दिया। अब फिर से हम लोग इसको क्लियर करते हैं, सॉरी क्लियर, और यहाँ पे फिर से लिखेंगे G C C first dot C, और अब एंटर करेंगे तो आप देखो कोई भी वार्निंग, कोई भी एरर नहीं है, नहीं है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे हमारा बेसिक जो सी का कोड है वो कुछ ऐसा दिखता है, और एक एक लाइन आपको समझ में आ चुका होगा कि क्यों लिखा है, कैसे लिखा है। अब एक चीज और, अगर मैं चाहता हूं कि हेलो और वर्ल्ड एक लाइन में ना आए, जैसे अगर मैं यहाँ पे अभी आप एग्जीक्यूट करोगे A dot E X C, A dot E X C, तो आप देखो हेलो वर्ल्ड दोनों एक ही लाइन में आएगा। यहाँ देखो हेलो वर्ल्ड एक ही लाइन में लिखा आ रहा है। आप चाहते हो कि हेलो एक लाइन में है और अगले लाइन में वर्ल्ड है, तो आपको क्या करना है, आपको इन दोनों के बीच में बैक स्लैश यूज करना है और एन, बैक स्लैश एन, जब आप ये लिखते हो तो ये नया लाइन स्टार्ट कर देता है। बैक स्लैश और एन, ये चीज क्या करेगा, नया लाइन स्टार्ट करेगा, ठीक है। तो अब इसको अगर मैं सेव कराता हूं और फिर से कंपाइल करता हूं, जब भी आप कोई चेंजेस करते हो तो फिर से आपको कंपाइल करना होता है। तो आप यहाँ पे लिखोगे G C C first dot C, फिर से ये कंपाइल हुआ, फिर से हमारा ए डॉट ई एक्स सी नया बना। अब ए डॉट ई एक्स सी को जब आप रन करोगे ए डॉट ई एक्स सी, तो आप देखो हेलो एक लाइन में आएगा और वर्ल्ड दूसरे लाइन में आएगा। आ रहा है यहाँ पे हेलो और वर्ल्ड, हेलो और वर्ल्ड के, देखो वर्ल्ड जो है उसमें थोड़ा सा स्पेस क्यों छूटा हुआ है कि हमने एन के बाद स्पेस छोड़ा है, ठीक है, तो वो स्पेस ले रहा है। अगर आप चाहते हो कि हेलो वर्ल्ड के बाद मैं या हेलो यहाँ पे लिखता हूँ और वर्ल्ड नीचे लिखेंगे, तो आपको क्या करना है कि यहाँ पे ऐसे हेलो लिखो, यहाँ पे न्यू लाइन का जो मैंने अभी आपको बताया था कि बैक स्लैश एन लगा देना है तो नया लाइन होगा। उसके बाद फिर से नीचे हम लोग क्या लिखेंगे, फिर से हम लोग लिख सकते हैं प्रिंट एफ, और यहाँ पे हम लोग अब की बार लिख देंगे world, W O R L L D, ठीक है। अब देखो, या विश्वजीत कर देता हूं, अंतर आपको पता चलेगा। हेलो विश्वजीत लिख दिया। तो दो प्रिंटफ का लाइन लिखा है हमने, तो दो लाइन लिखा है तो लाइन खत्म होते ही आपको क्या करना है, सेमी कॉलन लगाना है। एक सेंटेंस जब आप वैलिड लिख दोगे C language का या स्टेटमेंट, सेंटेंस यहाँ पे नहीं बोलेंगे हम लोग, यहाँ पे स्टेटमेंट बोलेंगे। जब आपका एक स्टेटमेंट कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद आपको सेमी कॉलन लगाना है। यहाँ पे हमने दो प्रिंटफ स्टेटमेंट लिखा है तो दोनों को सेमी कॉलन से एंड किया है, ठीक है। अब देखो, अब इसको फिर से कंपाइल करेंगे, G C C space first dot C compile किया, उसके बाद फिर से रन करते हैं dot forward slash A dot E X C, ठीक है। एंटर जैसे ही करेंगे वैसे ही देखो हेलो विश्वजीत आ गया दूसरे लाइन पे, हेलो पहले लाइन पे, विश्वजीत दूसरे लाइन पे। अच्छा अब देखो, अब इस एन को यहाँ से जो बैकवर्ड स्लैश जो एन था उसको मैंने हटा दिया और फिर से सेव कर दिया, और अब दोबारा अगर मैं इसको क्लियर करके यहाँ पे फिर से कंपाइल करते हैं, G C C first dot C, उसके बाद dot slash A dot E X C. अब देखो अब क्या होगा, अब ये एक ही लाइन में लिखा हुआ आ रहा है हेलो विश्वजीत, जबकि यहाँ पे दो अलग-अलग प्रिंटफ लिखा है हमने। तो इससे आपको क्या पता चला कि जब तक आप बैकवर्ड स्लैश एन नहीं लगाते हो तब तक नया लाइन स्टार्ट नहीं होगा, चाहे आप प्रिंटफ कितना भी लिखो। यहाँ पे दो प्रिंटफ लिखा है हमने, एक में हेलो एक में विश्वजीत, बट दोनों एक ही लाइन में आ रहा है। देखो यहाँ पे देख रहे हो, एक ही लाइन में आ रहा है वहां पे। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज समझाता हूं आपको। C language में अपर केस और लोअर केस को अलग-अलग माना जाता है, ठीक है। मतलब अगर आप प्रिंटफ को कैपिटल में लिखोगे प्रिंटफ तो ये काम नहीं करेगा, ठीक है। क्यों नहीं करेगा, देखो आप यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, कंपाइल करता हूँ जीसीसी फर्स्ट डॉट सी, देखो एरर आ गया। एरर क्या आया, implicit declaration of function printf capital में, ठीक है। यहाँ पे देखो एरर आईडी, यहाँ पे देखो एरर हमारे पास आ रहा है, ठीक है। ए डॉट ई एक्स यहाँ पे नहीं बना, अभी नहीं बना, देख रहे हो यहाँ पे ए डॉट ई एक्स नहीं बना है। और यहाँ पे हमारा देखो यहाँ पे एरर आया है, ये देखो, ठीक है, अनडिफाइंड रेफरेंस टू प्रिंटफ, ठीक है, कि प्रिंटफ जैसा कुछ है ही नहीं। तो कैपिटल और स्मॉल लेटर बहुत मायने रखता है C language में। अगर आप इसका एक लेटर भी अगर ऐसे लिख देते हो प्रिंटफ, सिर्फ पी भी कैपिटल है तो भी वो एरर ही आएगा। अगर आप यहाँ पे, मैं इसको सेव, सॉरी मैं इसको यहाँ पे सेव करता हूँ और यहाँ पे हम लोग फिर से इसको कंपाइल करते हैं तो भी देखो एरर ही आ रहा है। एरर क्यों आ रहा है, क्योंकि हमने एक जो लेटर है इसका पी उसको कैपिटल कर दिया है। तो जो C language है वो केस सेंसिटिव है, मतलब अपर केस और लोअर केस अलग माना जाता है। तो जो चीज़ मैं या बुक लोअर केस में लिख रहा है वो आपको भी लोअर केस में लिखना है। जब अपर केस में लिखना होगा मैं आपको बता दूंगा। तो आपको मेनली आदत क्या डालना है कि लोअर केस में ही लिखना है आपको C का प्रोग्राम, क्योंकि मैक्सिमम चीज़ 99% चीज़ जो लिखा हुआ है या लिखने का तरीका है वो स्मॉल केस में ही है। जहां पे कैपिटल यूज होगा वहां पे मैं आपको बता दूंगा।